नमसकर दोस्तों गडेन येन चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज हम बात करने बाले हैं पॉनसेटिया के प्लांट के बारे में। और दोस्तों ऐसे में च्छे तीपस बताऊँ गा। जिससे आप मानेंगे तो आपका पॉंसेटिया भी बहुत अच्छे से ग्रो करेगा पॉंसेटिया विंटर का बहुत अच्छा फ्लावरिंग प्लांट है और दोस्तों विंटर में ये आपके गार्डन में कलर एड करता है और बहुत लॉंग लास्टिंग बाला इसका फोलीज और फूल रहता है दोस्तों तो टीप्स नुमर वान है इसका पॉट साइज पॉट साइज के अगर हम बात करेंगे दोस्तों तो इसे आप ना ज़्यादा चोटा ना ज़्यादा बड़ा मीडियम साइज का पॉट में लगाईए और प्लास्टिक पॉट में दोस्तों ड्रेनेज होल ज़्यादा रहता है तो इसे ऐसा पॉट ही चाहिए तो प्लास्टिक पॉट अगर आप मीलता है तो लगाईए वहाँ पे drainage hole ज़्यादा रहना चाहिए और दोस्तों पानी ठहरना इसे पसंद नहीं है पानी अगर ठहरेगा तो यह root rot हो जाता है तो plastic pot best है इसके लिए पहला tips यह गया second है दोस्तों इसका मीटी मीटी भी इसका well done मीटी आप लीजिएगा इसमें देखिए rice cells मिला हुआ है और rice cells drainage system को बहुत अच्छा करता है तो आपका भी अगर मीटी है तो उसमें थोड़ा rice cells मिला दीजिए तो media आपका well done बन जाएगा और ऐसा ही media दोस्तों इसको चाहिए और tips no.3 है जब आप nursery से इसे buy करते हो दोस्तों तो price भले ही जादा पड़े लेकिन थोड़ा बड़ा plant आप लाएगा प्लांट दोस्तों नरसरी में 1500 से 200 रुपया तक price रहता है कहीं कहीं 200-300 तक भी जाता है वो area के उपर depend करता है और बड़ा plant में इसलिए आपको बोला क्योंक ज़्यादा branch रहेगा तो flowering ज़्यादा आएगा और बड़ा plant ही दोस्तों summer में survive करता है और चोटा plant summer में उतना survive नहीं करता है तो आप इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा जब भी आप लाते हो तो बड़ा plant ही आप select कीजिएगा टीप्स नमर चार है इसे sunlight दोस्तों sunlight इसे morning का sun मिले तो बहुत अचा रहता है और सुबह का बस एक घंटा डेड़ घंटा का sunlight इसे मिल जाए तो बहुत अच्छे से ये grow करता है और March के बाद दोस्तों इसे आप set में ले लिजेगा green net में और दोस्तों किसी बड़े से पेड के नीचे या फिर छाओं में इसे आप रखेगा March के बाद आपका समर तक और दोस्तों समर में इसे बचाना पड़ेगा आपको तो समर में इसे अगर आप बचा लिए तो ये perennial plant है और अगले साल भी आपका ये फूल देगा दोस्तों सालों साल चलेगा और टीप्स नमबर पांच है दोस्तों ये humidity से पसंद है तो समर में इसे humid रखे और इसका नीचे आप पानी डालते रहेंगे तो इसे moisture मिलता रहेगा और दोस्तों ऐसा अगर आप करेंगे तो समर में ये बच जाएगा और समर में ये बच गया तो आपका जैसे ही November, December आएगा ये फिर फूलों से भर जाएगा दोस्तों तो पेरिनियल प्लांट है इसका आप अच्छे से क्यार कीजिए तो बहुत अच्छा करेगा दोस्तों और ये स्टेम कटिंग के थो प्रोपागेट भी होता है तो प्लांट आपका बड़ा हो जाए तो स्टेम कटिंग से इसे फिर बनाईए ये प उतना जहरीला पोधा भी है दोस्तों और इसका बहुत सारा कलर आपको मिल जाएगा इसका पिंक मुझे ज्यादा अच्छा लगता है ये वाला पिंक है और इसका रेड थोड़ा ओल्ड भराइटी है और इसका दोस्तों डॉटेड भी आने लगा है और डॉटेड और इसका है रहता है तो पेरिनियल प्लांट है इस हिसाथ से आप इसे खरीद के लाइए और मैं जो टीफ्स बताया उसे आप फूलों कीजिए देखिएगा आपका पॉंसेटिया भी फूलों से भरा हुआ रहेगा टीप्स नमबर 6 है दोस्तों फटी लाजर की बात करें तो द परज गया तो इसका क्यार आप अच्छे से कर पाएंगे और एक साल अगर आप कंटिन्यू कर गए तो इसका क्यार आप बहुत अच्छे से जानेंगे तो दोस्तों आज का चनकारी और यह पोधाफ को कैसा लगा कमेंट कीजिएगा फिर जल मिलते हैं और एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार